Hello friends, welcome to my channel nursing study. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Muscular System. तो इसमें हम पढ़ेंगे Muscular System क्या होता है एंड कितने टाइप्स का होता है Muscular System. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, पहले मैं डायग्राम आपको दिखाना चाहूँगी कि हम किस चीज़ के बारे में पढ़ रहे हैं। Muscular System, Muscular System ये जो हमारे बोन्स के ऊपर स्किन होती है या फिर जो मसल्स होती हैं, तो उन्हीं के बारे में होता है ये Muscular System. तो ये देखिए, ये अलग से आपको मसल्स दिख रही हैं। इनका क्या काम होता है, हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को, इंटरनल स्ट्रक्चर को या फिर बोन्स को सेफ रखने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए ये Muscular System होता है। और क्या इसका काम होता है, ताकि किसी भी तरह की हमारे इंटरनल ऑर्गन को, जो कि हमारे रिब्स हुए, ठीक है, इन सबको क्या करता है, ये प्रोटेक्ट करता है। यानी कि किसी भी तरह की मैकेनिकल इंजरी होने से ये मस, जो Muscular System होता है ये उनको बचाता है। तो फर्स्ट पॉइंट है इसमें, the muscular system is made of strong tissue that can contract in a orderly way. Means muscular system क्या है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग टिश्यू से मिलकर के बनता है। यानी कि जो एक मसल्स होते हैं वहाँ पर काफ़ी सारे स्ट्रॉन्ग टिश्यूज होते हैं, यानी कि स्ट्रॉन्ग टिश्यू वहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, उनसे मिलकर के एक मसल्स बनता है। एंड जब वो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, यानी कि जब हम मूव करते हैं, जब भी हमारे हाथों में या फिर हमारे बाजू में, हाथ में जैसी भी मूवमेंट होती है, वो क्या है, कॉन्ट्रैक्शन होना। तो जो मूवमेंट होती है वो एक पर्टिकुलर ऑर्डर में होती है। सेकेंड पॉइंट है इसमें, your muscular system is made up of different type of muscles and has a several function. यानी कि जो एक Muscular System होता है वो डिफरेंट डिफरेंट मसल से बनता है एंड जिसका हर एक का, हर एक मसल्स का फंक्शन क्या है, डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन होता है। थर्ड पॉइंट है, all muscle tissue are made up of cell that contract. और जो टिश्यू होता है वो किससे, सेल से बनता है। और सेल क्या बना रहा है यहाँ पर, मसल बना रहा है। When the cell is, uh, when the cell of a muscle contraction, the, the muscle tissue become shorter. Means जब uh, जो सेल ऑफ मसल्स होंगे, यानी कि जो सेल से मसल्स बने हैं, जब वो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो मसल्स क्या है, वो शॉर्ट हो जाते हैं, यानी कि उनके कॉन्ट्रैक्शन हो रही है उसमें, यानी कि स्ट्रेच होना और फिर से उसको पोजीशन में आना, ये क्या है, सारा एक प्रोसेस होता है। The muscle tissue return to their original length when the cell relax. और जब ये जो स्ट्रेचिंग होती है इसके अंदर, जब वो अपनी पोजीशन पे आता है उस टाइम पर सेल क्या है, रिलैक्स हो जाते हैं। मीन्स जब वो अपनी नॉर्मल पोजीशन पे होंगे तो सेल क्या है, रिलैक्स, सेल अपनी पोजीशन पे होते हैं। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं इसके फंक्शन क्या है, यानी कि क्या वर्क होता है मसल्स का हमारे बॉडी में।
तो सबसे पहले होता है मूवमेंट देना, यानी कि ये हमारी बॉडी को मूवमेंट देने में हेल्प करता है। मैनी ऑफ तो फर्स्ट पॉइंट है इसमें many of your muscle help you move, यानी कि बहुत सारे मसल्स ऐसे होते हैं जो हमें मूव करने में यानी कि चलने में भी हमारी हेल्प करते हैं। कोई भी मूवमेंट हुई, हमारा चलना बैठना, जैसे कि हम मूव करते हैं, हिल डुल रहे हैं, वो सब किस वजह से हो रहा है? मसल्स की वजह से होता है। Most of these muscles attach to bone, और ये सारी मसल्स क्या हैं? अटैच होती है बोन्स के साथ। These muscles make your skeleton move, means ये मसल्स किस काम आ रही है? जो कि हमारे स्केलेटन को मूव करने में हेल्प करती है। When muscle contract they move bones, यानी कि जब मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है तब ये बोन्स मूव करती हैं। These movement can be fast such as when you run, means ये क्या है, जब ये मूवमेंट क्या होगी, फास्ट हो जाती है। जब हम जैसे कि रेस, जब कोई मान लीजिए कोई स्टूडेंट या कोई बच्चा रेस कर रहा है, भाग रहा है, उस टाइम पे इसकी मूवमेंट क्या है, फास्ट हो जाती है। यानी कि जब मसल जो है उनकी जो कॉन्ट्रेक्शन की मूवमेंट होती है वो फास्ट हो जाती है। क्यों? क्योंकि उसकी जो बोन्स की मूवमेंट है वो भी फास्ट हो रही है, यानी कि वो स्ट्रेचिंग जो होती है उसमें वो फास्ट हो जाती है। सेकेंड पॉइंट आता है इसमें स्टेबिलिटी। फर्स्ट पॉइंट है इसमें muscles that are attached to your bones support your body and help you keep your balance, यानी कि ये क्या है, बैलेंस बनाने में, बॉडी का बैलेंस बनाने में मसल्स हेल्प करते हैं। और ये मसल्स हमारे बोन्स से अटैच होते हैं, ठीक है, और बोन्स और ये मसल्स बन करके एक पूरी बॉडी फ्रेमवर्क बना रहे हैं। और इस मसल का क्या काम है, ये हमारे बॉडी को बैलेंस दे रही है। Tendons attach muscles to bone, और जो टेंडन्स होती हैं ये क्या है, मसल्स और बोन्स को दोनों को अटैच करने का काम करती है। Then tendons work with muscles and keep your joint in place when your body moves. और टेंडन्स का क्या वर्क होता है, ये मसल्स को जॉइंट्स के साथ बिल्कुल जोड़ के रखता है, यानी कि जब भी बॉडी में मूवमेंट होती है उनको जोड़ करके रखता है ये। देन फोर्थ पॉइंट इसमें tendons also help hold your body in a correct posture और शेप। मीन्स टेंडन्स और क्या काम कर रहा है यहाँ पर, जो बॉडी का पोस्चर होता है या फिर बॉडी की जो शेप होती है उसको भी ये मेंटेन करके रखता है। कैसे मेंटेन कर रहा है? क्योंकि ये जॉइंट्स और मसल्स को जोड़ के रखता है, जिससे कि बॉडी को मूवमेंट में हेल्प हो जाती है। देन थर्ड पॉइंट है protection. Muscle protect your body, they cover most of your skeleton. जैसे कि अभी मैंने आपको डायग्राम में दिखाया कि पूरे मसल्स ने जितना भी स्केलेटन सिस्टम है हमारे पूरे बॉडी को एक तरह से कवर कर रखा है मसल्स ने, तो ये हमारे स्केलेटन सिस्टम को भी प्रोटेक्ट करता है। Muscle also cover most of the organ inside your body. और मसल क्या कर रहा है, हमारे इंटरनल ऑर्गन्स को, हमारे हार्ट, लीवर, लंग्स सबको क्या है ये कवर किया हुआ है।
ठीक है, जो इंटरनल ऑर्गन है उसको स्केलेटन सिस्टम ने कवर किया है और स्केलेटन सिस्टम को इन मसल्स ने कवर किया है, यानी कि इनको ये प्रोटेक्ट कर रहा है। थर्ड पॉइंट है, muscle are like a layer of padding, they surround your abdomen, chest and back and protect your internal organ. और ये मसल्स क्या है, एक तरह की लेयर होती है, पैडिंग की तरह ये वर्क करता है, यानी कि एक तरह से ये स्केलेटन सिस्टम पर पैडिंग लग गई है। पैडिंग मान लीजिए, जैसे कि एग्जांपल देती हूँ मैं आपको, जैसे कि जो क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है, क्रिकेटर जो होते हैं वो पैडिंग लगाते हैं अपने पैरों पर, एल्बो में, तो ये प्रोटेक्ट करने के लिए लगाते हैं। तो इसी तरह से मसल भी ऐसे ही वर्क करता है। और ये कहाँ कहाँ पर एब्डोमेन के आसपास होता है, चेस्ट, बैक, तो ये सारा इसका मेन वर्क क्या है, ये हमारे इंटरनल ऑर्गन को प्रोटेक्ट करता है। फोर्थ है हमारा Temperature Regulation, यानी कि मसल जो है वो बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रखता है। फर्स्ट पॉइंट है इसमें, your muscular system help your body keep your internal temperature within a certain range, यानी कि ये Muscular System जो है वो बॉडी को, उसका जो इंटरनल टेम्परेचर होता है उसको उसकी रेंज तक सेट करके रखता है, ना कि, यानी कि ना तो उसको टेम्परेचर को बढ़ने देता है और ना ही उसको कम होने देता है। तो मसल्स का क्या काम है, वो बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रखता है। थर्ड पॉइंट है, have you ever felt cold and then start shivering. और इससे क्या होता है कि कभी-कभी जो है ठंड लगती है या फिर कभी-कभी जो है वो शिवरिंग होनी स्टार्ट हो जाती है। तो इन सब चीज़ों से ये प्रोटेक्ट करके रखता है। Then shivering is a muscle rapidly contracting. जब शिवरिंग होती है तो उस टाइम पर क्या होता है, जो मसल्स होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट होने, यानी कि लगातार कॉन्ट्रैक्ट होने स्टार्ट हो जाते हैं। This range, this changes chemical energy to the thermal energy. तो ये सब शिवरिंग क्यों होती है, जब केमिकल एनर्जी जो होती है बॉडी में वो थर्मल एनर्जी में चेंज हो जाती है। The release thermal energy help maintain your body temperature. और ये थर्मल एनर्जी क्या काम कर रही है, बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रखने में हेल्प करती है। नेक्स्ट पॉइंट है, this is important because a human body temperature must stay. और ये क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है because एक पर्सन का, एक ह्यूमन का बॉडी टेम्परेचर जो है stay around 37 degree Celsius in order for the body to the function properly. यानी कि एक नॉर्मल पर्सन का जो बॉडी टेम्परेचर वो 37 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए और तभी उसकी बॉडी जो है वो प्रॉपरली वर्क कर सकती है। Then उसके बाद लास्ट पॉइंट है इसमें, muscle also changes chemical energy to the Thermal energy during exercise. जब एक पर्सन एक्सरसाइज करता है उस टाइम पर भी बॉडी का जो इंटरनल टेम्परेचर होता है वो भी चेंज होता है और मसल्स इसमें हेल्प कर रहे हैं। वो कैसे कर रहे हैं? जो उसके अंदर केमिकल एनर्जी होती है वो उसको थर्मल एनर्जी में चेंज करती है ताकि बॉडी का जो टेम्परेचर है वो मेंटेन रहे। This is why you feel warm after physical activity. जिसकी वजह से क्या होता है कि जब भी मान लीजिए आप एक्सरसाइज कर रहे हैं उस टाइम पर बॉडी का टेम्परेचर क्या है वो चेंज हो जाता है। क्यों? क्योंकि जो बॉडी के अंदर केमिकल एनर्जी है वो थर्मल एनर्जी में चेंज हो जाती है। और आपने नोटिस किया होगा कि जब भी आप एक्सरसाइज करते हैं या फिर रनिंग करते हैं उसके उस टाइम पर जब आप रिलैक्स होकर के बैठते हैं तब आपको ये फील होता है कि आपकी बॉडी जो है वो काफ़ी गर्म हो रही है या फिर वार्म हो रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि बॉडी के अंदर क्या है, एनर्जीज चेंजेस हुई हैं, यानी कि केमिकल, केमिकल एनर्जी जो है वो थर्मल एनर्जी में चेंज हुई है। क्यों हुई है? ताकि वो बॉडी, बॉडी के टेम्परेचर को बनाए रखे। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। फंक्शन हमने कर लिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम टाइप्स ऑफ मसल्स करेंगे। तो I hope आपको ये अभी तक का टॉपिक अच्छे से समझ आया होगा। अभी तक इसमें अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, तो मैं आपके डाउट्स को क्लियर करने की कोशिश करूँगी। एंड अगर आपको Anatomy and Physiology के और भी नोट्स यानी कि और यूनिट्स के नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट में जा कर के सभी सब्जेक्ट के साथ यानी कि Anatomy के साथ साथ और भी सब्जेक्ट्स के साथ, अ, जो नोट्स हैं वो भी आपको वहाँ पर अवेलेबल हैं, आप चेक कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching guys.